Hello everyone, welcome back to my channel Rupali food corner. Friends, आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब बहुत अच्छे से होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ homemade popcorn की recipe. गाइस, बहुत ही इजी तरीके से हम इसे घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो देर न करते हुए चलिए हम इस recipe को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसके इंग्रेडिएंट्स नोट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम ले रहे हैं गाइस हाफ कप कॉर्न। यहाँ पे हमने ये येलो वाला कॉर्न लिया है, आप देख सकते हैं इसमें वाइट रेसे जो है वो कम होते हैं। और या उसी के साथ हम इसमें यूज़ करेंगे two tablespoon refined oil, half teaspoon हम यहाँ पे हल्दी पाउडर का यूज़ करेंगे, वन टीस्पून हम नमक का यूज़ करेंगे और उसमें हम थोड़ा सा बटर का यूज़ करेंगे फ्लेवर के लिए। तो अब चलते हैं गाइस हम गैस की तरफ। तो हमने यहाँ पे गैस पे एक कढ़ाई रख दिया है गर्म होने के लिए। इसमें हम ऑयल ऐड कर देंगे। गाइस आप चाहें तो इसे सिर्फ बटर में भी बना सकते हैं या आप ऑयल में भी बना सकते हैं। इसमें हम एक चम्मच बटर यूज़ कर रहे हैं। बटर हमारा मेल्ट हो गया है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बटर से गाइस हमारे popcorn का फ्लेवर जो है वो थोड़ा सा अच्छा आता है। तो अब इसमें हम कॉर्न ऐड कर देंगे और इसको भी हम बटर और ऑयल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हम थोड़ा गर्म होने देंगे। अब इसमें हम ऐड कर देते हैं नमक और हल्दी पाउडर। यहाँ पे हम हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर का यूज़ कर रहे हैं और वन टीस्पून नमक का। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बिल्कुल गाइज़ ये हमारा popcorn जो है मार्केट स्टाइल बनकर रेडी होने वाला है। और अब जैसे ही हमारा कॉर्न जो है वो क्रैक होना शुरू होगा गाइज़, हम इस पर लीड लगा देंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा कॉर्न जो है वो बिल्कुल क्रैक होना शुरू हो गया है। अब इसके ऊपर हम लीड लगा देंगे और लीड लगाकर गाइज़ हम यहाँ पे गैस के फ्लेम को हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पर इसे हम कुक कर लेंगे। तो वाह गाइज़ आप देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल मैजिक हो रहा है यहाँ पे। हमारे सारे कॉर्न जो है वो सारे क्रैक हो गए हैं। तो गाइज़ यहाँ पे हमारा popcorn जो है बिल्कुल रेडी हो गया है। अब यहाँ से आवाज़ आनी बंद हो गए हैं। तो यहाँ पे हम गैस के फ्लेम को बंद कर लेंगे। तो गाइज़ आप देख सकते हैं कितना इजी है इस popcorn को बनाना। वाह, आप देख सकते हैं बिल्कुल मार्केट वाला जो popcorn होता है गाइस सेम कलर आया है और टेस्ट भी गाइस बिल्कुल वैसा ही है। हमारे सारे कॉर्न जो है वो क्रैक हो चुके हैं, बिल्कुल परफेक्ट रेडी है गाइस, कोई भी इसमें सीड्स बचा नहीं है। तो यहाँ पे हमने popcorn को गर्मा गर्म सर्व कर लिया है। आप इसे मूवी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। बच्चों को ये popcorn बहुत पसंद आता है गाइस। तो आई होप कि आपको मेरी recipe पसंद आने वाली है और आप इस recipe को ज़रूर ट्राई करेंगे। तो गाइस मार्केट में popcorn बहुत ही महंगे मिलते हैं और इस तरह से हम घर पे आसान तरीके से बहुत ही सस्ते में ढेर सारे popcorn बना करके तैयार कर सकते हैं। तो गाइज़ आपको मेरी recipe अगर पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। हम आपके लिए ऐसे ही आसान सी recipe लेकर आते रहेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही गाइज़, हम आपसे फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।